हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अजय डागर और मैं आपको अपने आप से थोड़ा इंट्रोड्यूस करा देता हूँ। आप जो देख रहे हैं ये मेरी HTET की मार्कशीट है, जो पेपर मैंने नवंबर 15 2015 को दिया था। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं जो चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी है, जो साइकोलॉजी का सेक्शन है, उसमें मैंने 30 में से 26 मार्क्स ऑब्टेन किए हैं, इंग्लिश में 26 मार्क्स ऑब्टेन किए हैं और मैथमेटिक्स में 30 में से 30 मार्क्स ऑब्टेन किए हैं, full out of full marks. तो दोस्तों मैं आपको एक स्ट्रेटजी के बताने में के बारे में बताने जा रहा हूं जिससे आप बहुत ही कम समय में बहुत ज़्यादा स्कोर कर सकते हैं। यदि आप मेरी स्ट्रेटजी को यूज़ करेंगे तो मैं आपको बिल्कुल विश्वास दिला सकता हूं दोस्तों कि आप 110 से तो ऊपर ही स्कोर करेंगे, आपका स्कोर 110 से तो ऊपर ही होगा। इसके लिए जो मैंने स्कोर किया है दोस्तों, 124 मार्क्स जो मैंने स्कोर किए हैं, सिर्फ दो महीने तैयारी की थी दोस्तों। और आपने सुना होगा कि दोस्तों कि कहते हैं लोग कि हार्ड वर्क की जगह स्मार्ट वर्क करें, तो बिल्कुल मैंने वो स्मार्ट वर्क यहाँ पर किया, यहाँ पर किया था। मैंने हार्ड वर्क नहीं, स्मार्ट वर्क के बेसिस पे तैयारी करके दोस्तों ये अचीव किया था। और मैं आपको बिल्कुल वो बताऊंगा कि आप कैसे उसे अचीव कर सकते हैं। मात्र दो महीने तैयारी की थी, सिस्टमेटिक तैयारी की थी और वो ट्रिक मैं आपको बिल्कुल बताऊंगा। फिलहाल इस टाइम दोस्तों मैं फरीदाबाद में पढ़ाता हूं और मेरे बैच के जितने भी मतलब सी टेट 2016 हुआ था, 30 में से 25 बच्चों का सिलेक्शन हुआ था दोस्तों, और सभी के साइकोलॉजी, इंग्लिश और मैथ्स में दोस्तों मैं उनको तीनों सब्जेक्ट में लेता हूं, उनके साइकोलॉजी, इंग्लिश और मैथ्स तीनों में उनके 22 से ऊपर मार्क्स थे दोस्तों तीनों सब्जेक्ट में। और उन्हीं बच्चों के रिक्वेस्ट पे, उन्हीं के रिक्वेस्ट पे मैंने वीडियो बनाया है, क्योंकि वो कह रहे थे कि जिन बच्चों को अच्छे संसाधन नहीं मिल सकते, जिससे उनको भी ये चीज़ मिल सकती है, जिनको कोचिंग नहीं मिल सकती, जिनके पास पैसा नहीं है पर्याप्त, उनको भी क्वालिटी की चीज़ मिल सके दोस्तों, वो भी उस फीट को अचीव कर सकें, उस चीज़ को पा सकें जिनको और बच्चे प्राप्त नहीं कर पाते हैं। इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाया है दोस्तों। जो स्ट्रेटजी मैं आपको बताऊंगा वो स्ट्रेटजी मेनली किस पर वर्क करेगी दोस्तों, उस ये उसमें मतलब यह है कि आपको एक तो लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर सारे करने हैं। लास्ट ईयर के जितने भी सारे क्वेश्चन पेपर्स हैं, HTET के हैं और सी टेट के हैं, वो करने हैं। और उनमें जो ऑप्शंस हैं वो ऑप्शंस भी आपको सारे आने चाहिए। फॉर एग्जांपल ये नहीं है कि आपने भाई फोर्थ ऑप्शन आता है आपको वो आपने कर दिया, नहीं, जो फर्स्ट सेकंड और थर्ड है उसकी डिटेल भी आपको आनी चाहिए कि वो क्या कह रहा है। और इसके साथ साथ ही मैं बिल्कुल इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आपको कराऊंगा, आपको मेरे साथ जुड़े रहना पड़ेगा दोस्तों। HTET जैसा कि आपको पता है 23 और 24 दिसंबर को है, तो और सिलेबस भी तीनों का सेम ही है। आप साइकोलॉजी, इंग्लिश और मैथ का, साइकोलॉजी, इंग्लिश और मैथ का देखें पार्ट वन का, तो चाहे वो जेबीटी है, चाहे वो टीजीटी है, लेक्चरर है, तो उनके लिए सेम ही है ये पार्ट फर्स्ट का सिलेबस, उसमें कोई डिफरेंस नहीं है, तो वो सभी के लिए सेम होगा। आप इसे कर सकते हैं सभी, आप या कोई भी पेपर दे रहे हैं।
और इसके साथ ही मैं आपको अलग इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट कराऊंगा, जैसे कि प्याजे की थ्योरी है, पियाजे theory of cognitive development, Lev Vygotsky की थ्योरी है, स्किनर की थ्योरी है, पेवलोव की थ्योरी है। इसके साथ कुछ टेस्ट हैं, पर्सनैलिटी टेस्ट्स हैं, और जो भी इंपॉर्टेंट है मेरे पास बिल्कुल बहुत अच्छे नोट्स हैं जिनको मैं पढ़ाता हूं। मतलब आप उतना कर लेते हैं तो आपका सिलेक्शन कोई रोक नहीं सकता दोस्तों। 110 से आप ऊपर ही स्कोर करेंगे। आप मेरे साथ जुड़े रहें, 23 या 24 दिसंबर तक आप मेरे साथ जुड़े रहें। और मैं आपको इसमें आगे बता देना चाहता हूं दोस्तों कि आप पहले इस वीडियो को लाइक कर लें, आपके पास लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लें चैनल को, क्योंकि जब आप सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपके पास हमारे वीडियोस आते रहेंगे। जैसे मैं वीडियो अपलोड करूंगा तो आपके पास पहुंच जाएगा, अदरवाइज आप वीडियो मिस कर देंगे। तो इसलिए मैं कह रहा हूं दोस्तों, आप पहले इस चैनल को जो लाल बटन आपके नीचे यूट्यूब में दिख रहा है इसको सब्सक्राइब जरूर कर लें और नोटिफिकेशन ऑन कर लें। यहाँ पे जो बेल का सा आइकन दिख रहा है इस पर क्लिक कर लें, क्योंकि जो भी नया वीडियो मैं बनाऊं वो सीधा आपके पास पहुंच जाए, जिससे आपको कोई वीडियो मिस ना हो। सो दोस्तों, हम सबसे आगे सबसे पहले वीडियो पर चलते हैं कि क्या हम आज हम जो बात करेंगे वो हम बात करेंगे एक फरवरी 2014, फरवरी 2014 का HTET का पेपर है, उसकी साइकोलॉजी के बारे में बात करेंगे। मैंने कई पेपर देखे थे, पाँच छः, और साइकोलॉजी उनकी देखी थी। इसमें जो HTET का पेपर है इसकी साइकोलॉजी सबसे बेस्ट है, जो सबसे ज़्यादा कवर करती है और सबसे इंपॉर्टेंट है, जिसके रिपीट होने के चांसेस ज़्यादा हैं। मेनली क्वेश्चंस HTET में तो बहुत ही ज़्यादा पिछले जो क्वेश्चंस आए हैं सी टेट में या DSSSB का एग्जाम होता है उसमें आए हैं, सी टेट में आए हैं और HTET में आए हैं, यही क्वेश्चन रिपीट होते हैं। और जो ये वीडियो बनाया है बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है साइकोलॉजी की दृष्टि से दोस्तों, और ये वीडियो सभी के लिए है, या आप जेबीटी का दे रहे हो या टीजीटी या पीजीटी का दे रहे हो दोस्तों। सो, अब हम मूव करते हैं दोस्तों पढ़ाई की तरफ। सो, यहाँ पर बात करते हैं हम दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन की। आप यहाँ पर देख सकते हैं फर्स्ट क्वेश्चन है, a child who behaves against the social rules and regulation is called. एक बच्चा जो सामाजिक नियमों के प्रति बिहेव करता है, व्यवहार करता है, तो उसको हम क्या कहेंगे दोस्तों? उसको कहेंगे डेलिंक्वेंट चाइल्ड। डेलिंक्वेंट चाइल्ड वो होता है जो सामाजिक नियम होते हैं उनकी, उनके विरुद्ध व्यवहार करता है, उसे कहते हैं डेलिंक्वेंट चाइल्ड। या हम ऐसे डेलिंक्वेंट चाइल्ड उसको भी कहते हैं जो इमोरल एक्ट करता है या किसी क्रिमिनल एक्टिविटी में एंगेज्ड हो। सो इसका राइट ऑप्शन होगा फोर्थ दोस्तों। इडियट चाइल्ड नहीं होगा, डल चाइल्ड बिल्कुल नहीं होगा, नहीं वो बैकवर्ड चाइल्ड होगा। राइट आंसर है इसका डेलिंक्वेंट चाइल्ड। बिल्कुल दोस्तों। सेकंड क्वेश्चन है यहाँ पर, the teacher in a classroom should act as a. जो टीचर है क्लासरूम में उसको कैसे एक्ट करना चाहिए? सो, यहाँ पर आप हमारे पास फोर्थ ऑप्शन है प्रोग्रेसिव रोल। प्रोग्रेसिव रोल वो रोल होता है जिसमें बच्चे को लर्निंग बाय डूइंग, जिसमें बच्चा करके सीखता है। प्रोग्रेसिव रोल के अंतर्गत उसकी क्रिटिकल थिंकिंग, लिटरल थिंकिंग और उसका ओवरऑल डेवलपमेंट किया जाता है हर तरीका से। कोलेबोरेटिव और ग्रुप प्रोजेक्ट उसको दिए जाते हैं, ये होता है प्रोग्रेसिव रोल।
बात करेंगे ऑथोरिटेरियन रोल के बारे में। इस रोल के अंतर्गत जो अध्यापक होता है वो ही हेड होता है, वो अपनी मतलब एक तरह से कहता है अपनी मनमर्जी चलाता है। ये होता है ऑथोरिटेरियन रोल। डेमोक्रेटिक रोल उस रोल को कहते हैं जिसमें टीचर सभी बच्चों को इक्वली ट्रीट करता है। Fourth is influential role. Influential role उसे कहते हैं जिसमें एक ऐसा रोल जिससे बच्चे उसके व्यवहार से इन्फ्लुएंस हो। तो मैंने यहाँ पर बात की दोस्त, दोस्तों चारों रोल के बारे में, चारों ऑप्शंस के बारे में। इसका राइट ऑप्शन होगा progressive role, because this is the best option we can choose from here. और यहाँ पर प्रोग्रेसिव रोल में बच्चे का ओवरऑल डेवलपमेंट होता है हर तरीका से, और इसमें मेन बात है कि बच्चा लर्निंग बाय डूइंग करके सीखता है, खुद से सीखता है, ग्रुप प्रोजेक्ट कोलैबोरेटिव लर्निंग से सीखता है। सो इसका राइट ऑप्शन होगा first option. Third option is the most appropriate purpose of learning is. Learning का सबसे अप्रोप्रिएट पर्पज क्या है दोस्तों? कोई भी हो, या, या वो आपके थॉर्नडाइक हैं, या आपके स्किनर हैं, या पेवलोव हैं, या वॉटसन हैं, या एल्बर्ट बंडूरा हैं, सबने कहा है कि जो लर्निंग है वो क्या है, वो आपके बिहेवियर में चेंज है, वो आपके बिहेवियर में मॉडिफिकेशन है। लर्निंग बहुत बार पूछा गया है। तो इसका थर्ड का ऑप्शन होगा third, modification of behaviour. What is learning? Learning is modification of behaviour. Right option is third option. Fourth option पर चलेंगे हम कि जो एक लाइवली क्लासरूम है उसमें सिचुएशन आपको कैसी मिलेगी। एक क्लासरूम के अंतर्गत जो लाइवली क्लासरूम है उसमें सिचुएशन कैसी होगी दोस्तों? फर्स्ट ऑप्शन है ओकेजनल रोर्स ऑफ लाफ्टर, उसमें बच्चे हंस रहे होंगे जोर जोर से, क्या ये होगा? या दूसरा ऑप्शन है कंप्लीट साइलेंस। सो दोस्तों हम बात कर रहे थे, दूसरा ऑप्शन होगा कंप्लीट साइलेंस कि पूरी तरह से शांत हो, या फिर third option frequent teacher student dialogue कि बच्चों और स्टूडेंट्स के बीच में, उनके बीच में आपस में वार्तालाप हो किसी एक अच्छे मुद्दे को लेकर जिस पर वो पढ़ा रहे हैं, उनके बीच में डायलॉग हो। या फिर फोर्थ है कि लाउड डिस्कशन अमंग स्टूडेंट्स, कि बच्चों के अंदर जोर जोर से, बच्चों के जोर जोर से वो शोर कर रहे हो, वो डिस्कशन कर रहे हो। सो इसका राइट ऑप्शन आप देख सकते हैं बिल्कुल है जो होगा थर्ड ऑप्शन, कि जो टीचर और स्टूडेंट है उनके बीच में वार्तालाप हो रहा हो उस मुद्दे को लेकर जिसके बारे में टीचर पढ़ा रहा है, एक साउंड, एक अच्छा वार्तालाप जिससे उनकी अंडरस्टैंडिंग बढ़े। तो फोर्थ का राइट ऑप्शन होगा थर्ड होगा। Next is fifth, area of individual difference is. जो हमारे अंदर डिफरेंस होते हैं, इंडिविजुअल डिफरेंस, बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है, आप मेरे साथ जुड़े रहेंगे, आगे इसकी वीडियो बनाऊंगा। इंडिविजुअल डिफरेंस के एरिया क्या है कि हमारे अंदर जो डिफरेंस है अलग-अलग वो किस प्रकार के हो सकते हैं। जेंडर डिफरेंस बिल्कुल हो सकते हैं अलग-अलग, मेल फीमेल हो सकते हैं। बॉडी का स्ट्रक्चर अलग-अलग हो सकता है, किसी का बॉडी स्ट्रक्चर कैसा है, किसी का कैसा है। मेंटल एबिलिटीज अलग हो सकती हैं, किसी के अंदर कम मेंटल एबिलिटीज हैं, कोई मेंटली थोड़ा ज़्यादा किसी चीज़ों को कर पाता है। तो दोस्तों ये सारे option first second and third right हैं, तो फिफ्थ का आंसर होगा फोर।
नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। Which of the following is a correct sequence of human development? Human development का करेक्ट सीक्वेंस क्या है दोस्तों? सबसे पहले इन्फेंसी स्टेज होती है, उसके बाद चाइल्डहुड होता है, उसके बाद एडोलसेंस होता है, उसके बाद एडल्टहुड होता है। हिंदी में हम कह सकते हैं शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था और युवा अवस्था। सो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा टू। इसे आप बिल्कुल रट लें क्योंकि जरूर कई बार आता है ये, तो मतलब कि क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, या ये पूछ लिया जाता है कि इनमें से कौन सी एक स्टेज है ह्यूमन डेवलपमेंट की, तो बिल्कुल ये तो बहुत जरूरी है दोस्तों। सेवंथ क्वेश्चन पर हम चलते हैं। Seventh is when the child is ready to learn he learns more quickly and effectively of learning. Readiness exercise effect. This principle is given by, ये प्रिंसिपल किसने दिया है दोस्तों? बहुत सिंपल है, इसके बारे में आगे वीडियो बनाऊंगा। वीडियो मैं बनाऊंगा थॉर्नडाइक के ऊपर। जो थॉर्नडाइक थे उन्होंने दो लॉज दिए थे, एक तो प्राइमरी लॉ और एक सेकेंडरी लॉज। प्राइमरी लॉज और सेकेंडरी लॉ उन्होंने दिए थे, इसकी एक वीडियो बनाऊंगा आगे, ये उसी में से है क्वेश्चन है दोस्तों। ये थॉर्नडाइक इनका राइट आंसर होगा, ठीक है। आगे मैं वीडियो बनाऊंगा, आप प्लीज जरूर उसे देखिए। और थॉर्नडाइक के एक उन्होंने एक एक्सपेरिमेंट भी किया था थॉर्नडाइक ने, जिसको हम कहते हैं रिस्पॉन्स बिहेवियर, एक थ्योरी दी थी, S R, stimulus response theory. Stimulus response theory उन्होंने दी थी, इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था, उसको बहुत डिटेल में समझाऊंगा, बहुत जरूरी है वो एक्सपेरिमेंट भी। अच्छा जी, अब एट्थ क्वेश्चन है, in your view teaching is, आपके व्यू में टीचिंग क्या है? टीचिंग एक प्रोसेस तो बिल्कुल नहीं है, कोई प्रोसेस नहीं है। हाँ, टीचिंग एक कला है, an art. Teaching is an art. आप किस तरीका से पढ़ाते हैं बच्चों को जो वे सीख सकें, एक अपने आप में कला है, एक स्किल है, एक कौशल है। सो दोस्तों एट्थ का राइट ऑप्शन होगा fourth, second and third, because teaching is an art and skill. Very good. So दोस्तों नाइन्थ है, who had given hierarchy of human needs. बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है एल्बर्ट मैस्लो का। दोस्तों आप प्लीज चैनल को लाइक करें, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसके बारे में बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो बनाऊंगा मैं। एल्बर्ट मैस्लो ने दी थी हायरार्की ऑफ ह्यूमन नीड्स। उन्होंने एक पिरामिड बनाया था जिसमें सबसे नीचे था हमारी बेसिक नीड्स होती हैं, जो बायोलॉजिकल नीड्स होती हैं, हंगर, थर्स्ट एटसेट्रा, और सबसे ऊपर उन्होंने दिया था सेल्फ एक्चुअलाइजेशन को। ये एल्बर्ट मैस्लो ने एक थ्योरी दी थी सेल्फ एक्चुअलाइजेशन के बारे में। सो आप प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें, सब कुछ मैं इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है वो बताऊंगा। सो नाइन्थ है, इसका आंसर है दोस्तों Albert Maslow, that is second, who has given hierarchy of human needs, second Albert Maslow. Tenth, who has given the concept of zone of proximal development. Zone of proximal development का कॉन्सेप्ट किसने दिया है दोस्तों? इसके बारे में बता दूं, ये जो जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट है सोशल डेवलपमेंट थ्योरी से लिया गया है। Social development theory Lev Vygotsky ने दी थी, जो कि एक रशिया के एक बहुत बड़े साइकोलॉजिस्ट थे।
उन्होंने मेन दो चीज दी थी, स्कैफोल्डिंग और zone of proximal development. Scaffolding क्या होता है दोस्तों? जब हम किसी दूसरे बच्चे को उसके कार्य में सहायता करते हैं जिससे वो सीख सके, उसे स्कैफोल्डिंग कहते हैं। और ये जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट क्या होता है? अच्छा, अब मैं आपको एग्जांपल बताता हूं। जैसे कोई बच्चा है, वो खुद से एक स्क्वायर तो बना सकता है, परंतु वो खुद से एक हट नहीं बना सकता, एक झोपड़ी खुद से नहीं बना सकता। तो हट बनाना उसे आता है, परंतु झोपड़ी बनाने के लिए उसे मदद चाहिए। तो एक बच्चा जो काम खुद से कर सकता है, परंतु और आगे बढ़ने के लिए उसे जो मदद चाहिए और आगे सीखने के लिए जो मदद चाहिए, और इस दोनों के बीच का जो गैप है, इसे कहते हैं जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट। बहुत डिटेल में, बहुत ही अच्छी तरह से दोस्तों आगे बताऊंगा आगे वीडियो में। प्लीज सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, जिससे कि आप मुझसे जुड़े रहें और मैं आगे वीडियो को डिटेल में बता सकूं। Sociological type of theory of personality was given by, ये एक बिल्कुल पर्सनैलिटी का पूरा चैप्टर है, मेरे पास बहुत बढ़िया नोट्स हैं, उनको मैं यूट्यूब पर डालूंगा, पूरा एक्सप्लेन करूंगा। ये दी थी स्प्रेंगर ने, बिल्कुल स्प्रेंगर ने दी थी सोशियोलॉजिकल टाइप ऑफ थ्योरी, ठीक है। The statement which is not true, कौन सी स्टेटमेंट सही नहीं है इंडिविजुअल डिफरेंसेस के बारे में, जो एक दूसरे में भिन्नता होती है विच नॉट ट्रू, कौन सा सही नहीं है। तो एक दूसरे में भिन्नता किस प्रकार से हो सकती है? प्रकार की भी हो सकती है भिन्नता, ऑफ काइंड, वो अलग-अलग प्रकार की भिन्नता हो सकती है और अलग-अलग डिग्री की, बिल्कुल किसी में थोड़ी ज्यादा हो सकती है, किसी में कम हो सकती है। तो जो भिन्नता है वो दोनों में डिफर करती है, डिग्री और काइंड में, परंतु कौन सा सही नहीं है? तो दोस्तों इसका फोर्थ ऑप्शन होगा कि individual differ neither in degree nor in kind, ये गलत ऑप्शन है। बट सही क्या होगा कि जो लोग होते हैं उनमें वो डिग्री और काइंड दोनों में ही डिफर कर सकते हैं। प्रोजेक्ट टीचिंग मेथड है, प्रोजेक्ट टीचिंग मेथड किसके साथ एसोसिएटेड है दोस्तों? मैं आपको बता दूं कि जर्मनी के एक बहुत बड़े वैज्ञानिक हुए थे जिन्होंने एक्सपेरिमेंटल लेबोरेटरी स्थापित की थी, एक्सपेरिमेंटल, अ, साइकोलॉजी उनके वहां से शुरू हुई थी, उनका नाम था विल्हेल्म वुंट्ज। और उनके बाद टिखनर आए, और टिखनर के बाद आए थे जॉन डेवी, जिन्होंने प्रोजेक्ट टीचिंग मेथड दिया था। So project teaching method associated है जॉन डेवी के साथ, बिल्कुल सेकंड ऑप्शन। आप एटलीस्ट इनको तो ये तो घोट के पी जाइए, मतलब एक तरह से इन क्वेश्चंस के आंसरों को और सारे ऑप्शनों को समझ लीजिए, क्योंकि मोस्टली क्वेश्चन रिपीट होते हैं HTET में, बहुत बार देखा है मैंने, मोस्टली क्वेश्चन रिपीट करते हैं। आप मेरे स्कोर को देख सकते हैं, अंदाजा लगा सकते हैं, क्योंकि मैंने सिर्फ दो महीने देखे थे और मेनली वही क्वेश्चन रिपीट हुए। और ये पिछले साल का फरवरी 2014 का क्वेश्चन पेपर है साइको का। दोस्तों district primary education programme was launched in the year, ये जो डीपीईपी है ये उन्नीस सौ तिरानवे, सेकंड ऑप्शन है, उन्नीस सौ तिरानवे में लॉन्च हुआ था। टीचिंग के उद्देश्य क्या है दोस्तों, आप खुद भी कर सकते हैं इसे कि टीचिंग के उद्देश्य क्या है। First is create good citizen, कि अच्छे नागरिक बनाए जाएं। Create person who are useful for the society, ऐसे लोग बनाए जाएं जो समाज के लिए लाभदायक हैं।
Third is create socialistic person. तीनों में ही मेनली वैसे एक बात ही कही गई है। तो दोस्तों इसका फोर्थ ऑप्शन होगा that is all of the above, because तीनों ही ऑप्शन सही हैं। ये तो थोड़ा इजी क्वेश्चन था। अच्छा दोस्तों ये है Froebel. Froebel emphasis which of these game. Froebel बहुत ही इंपॉर्टेंट साइंटिस्ट हैं। अभी हाल में ही DSSSB का एग्जाम हुआ है, उसमें फ्रॉबल पूछा गया था कहाँ से थे, तो फ्रॉबल भी लिपजिग से थे, जर्मनी से थे, और वहां पर उन्होंने सबसे पहले किंडरगार्टन की स्थापना की थी। और ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है कि फ्रॉबल ने कौन सा, किस चीज़ की स्थापना की, वो है किंडरगार्टन। और प्लेवे मेथड उन्होंने दिया था जो बच्चों के लिए प्ले स्कूल, प्लेवे मेथड जो प्ले स्कूल्स में अब भी यूज होता है। सो दोस्तों यहाँ पर जो पूछा गया है वो क्वेश्चन है कि फ्रॉबल ने कौन से गेम पे एम्फेसाइज किया है। सो ये है ब्लॉक गेम। बहुत से बच्चों ने इसमें बॉल गेम लगा दिया था, but right answer is block game. और देखिए दोस्तों सेवनटीन्थ क्वेश्चन है जिसकी मैंने अभी बात की है कि experimental method was first of all introduced by. Experimental method सबसे पहले किसने दिया था, इसके बारे में बात कर चुका हूं, दैट इज विलहेल्म वुंट्ज। इन्होंने सबसे पहले एक्सपेरिमेंटल लेबोरेटरी सेटअप की थी जर्मनी में, विलहेल्म वुंट्ज। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों बहुत। सो, हम अभी तक दोस्तों इस के बारे में हमने अभी बात की है। अब हम नेक्स्ट चलते हैं। अच्छा जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है थिंकिंग के ऊपर। यहाँ पर है question, thinking in childhood is not marked by. जो चाइल्डहुड होती है, जो बाल्यावस्था होती है, उसमें थिंकिंग में कौन कौन सी कैरेक्टरिस्टिक, कौन सी कैरेक्टरिस्टिक नहीं होती है। तो ईगोसेंट्रिज्म बिल्कुल होती है। ईगोसेंट्रिज्म कहते हैं स्वयं केंद्रित, मतलब बच्चा जब खुद के बारे में ही सोचता है, उसका सारा ध्यान खुद पर ही होता है, वह दू-, दूसरों के बारे में नहीं, सिर्फ अपने बारे में सोचता है, that is egocentrism. Second option है एनिमिज्म। एनिमिज्म किसे कहते हैं दोस्तों? एनिमिज्म उसे कहते हैं जब बच्चा यह सोचता है कि जो नॉन लिविंग थिंग्स हैं वो भी, उनमें भी जीवन होता है। जब वो यह सोचता है कि जैसे गुड्डा है जिससे वो खेलता है, वो सोचता है कि भाई इसमें भी जीवन है, ये भी एक लिविंग थिंग है। जब वो नॉन लिविंग थिंग्स को लिविंग थिंग्स मानता है उसे कहते हैं एनिमिज्म, और जो कि चाइल्डहुड में होता है। ये प्याजे की थ्योरी में है। प्याजे की थ्योरी है जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट, उसकी चार स्टेजेस हैं, उसकी सेकंड स्टेज में है ये। थर्ड इज रियलिज्म, वास्तविकता, किसी सच्चाई को देखना जो जैसे है। और फोर्थ इज इंडिविजुअलिज्म, मतलब बच्चा जब भी किसी फंक्शन को, किसी काम को करता है, कोई फंक्शन करता है, तो उसमें अपने आप को प्राथमिकता देना, मतलब कि हर एक और हर एक चीज को अलग-अलग तरीके से ऑब्जर्व करना। सो, दोस्तों जो थिंकिंग है चाइल्डहुड में उसमें क्या नहीं होता? ईगोसेंट्रिज्म होता है, एनिमिज्म होता है, रियलिज्म होता है, परंतु इंडिविजुअलिज्म नहीं होता। 18 का आंसर होगा डी। दोस्तों टीम टीचिंग, टीम टीचिंग अपने आप में एक कॉन्सेप्ट है पूरा साइकोलॉजी का। टीम टीचिंग उसे कहते हैं जब बहुत सारे टीचर्स या बहुत सारे टीचर्स मिल करके किसी रिसोर्सेज को यूज करके और एक एक्सपर्ट, एक्सपर्टाइज करते हैं किसी फील्ड के बारे में, तो इसमें जो राइट आंसर होगा, जिसमें मतलब टीम टीचिंग का मतलब है मिलके पढ़ाना, जिससे मिलके पढ़ाना, जिससे बच्चों को हम मैक्सिमम दे सकें, बच्चे उनका जिससे मैक्सिमम डेवलपमेंट हो सके। सो टीम टीचिंग यहाँ पर होगा, राइट आंसर होगा first, involve teams of teachers to optimize resources, interest and expertise. Next question है 20, who had developed child apperception test. Child apperception test मैंने कहा था ये भी पर्सनैलिटी का क्वेश्चन है दोस्तों, क्योंकि पर्सनैलिटी के अंतर्गत आते हैं बेलाक, मुर्रे, स्प्रेंगर, क्रैशमर। तो उसके बारे में बिल्कुल वीडियो बनाऊंगा पूरी टोटली, बहुत ही डिटेल्ड में, जिससे आप कोई भी क्वेश्चन मिस ना कर सकें साइकोलॉजी में। एटलीस्ट आप 25 प्लस मार्क्स स्कोर करें साइकोलॉजी में। तो किसने डेवलप किया है चाइल्ड अपरसेप्शन टेस्ट? ये किया है बेलाक ने। बेलाक ने ये डेवलप किया है। और एक और बहुत इंपॉर्टेंट टेस्ट है, that is thematic apperception test, वो मुर्रे ने डेवलप किया है। आप इनको तो कम से कम अभी याद रख ही लें कि चाइल्ड अपरसेप्शन टेस्ट बेलाक ने डेवलप किया था और थीमेटिक अपरसेप्शन टेस्ट वो मुर्रे ने डेवलप किया था। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं ट्वेंटी फर्स्ट कि एक a teacher's most important challenge is, किसी टीचर का सबसे इंपॉर्टेंट चैलेंज क्या होता है? सो, दोस्तों चारों ऑप्शंस को देखते हैं क्या क्या है। First is to make student to their homework, कि बच्चे अपना होमवर्क पूरा करें, first option. Second is to make teaching learning process enjoyable, कि जिससे टीचिंग लर्निंग प्रोसेस है वो और भी ज़्यादा एंजॉयबल हो जाए, जो पढ़ाने का और सीखने का जो ये प्रक्रिया है इसमें और भी ज़्यादा ये मज़ेदार हो जाए, ये बिल्कुल हो सकता है। Third is to maintain discipline in the classroom, कि जिससे कि अनुशासन बने क्लासरूम में, ये एक इंपॉर्टेंट चैलेंज है। या फिर to prepare the question paper. Fourth नहीं, ये तो फोर्थ तो हो ही नहीं सकता। तो दोस्तों बिल्कुल सिंपल है, सीधा लग रहा है, इसका सेकंड ऑप्शन होगा to make teaching learning process enjoyable is the most important challenge of a teacher. Inclusive education refers to, next question is inclusive education refers to. दोस्तों जो एनसीएफ है 2005 का नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क, एक तो मेन क्वेश्चन इसमें आता है कि ये एनसीएफ में टीचर का रोल है एक फैसिलिटेटर की तरह, वो एक फैसिलिटेटर की तरह काम करता है। और एनसीएफ 2005 में डिसीजन लिया गया था इंक्लूसिव एजुकेशन का। इस एजुकेशन के अंतर्गत बच्चों को एक क्लास में जो बच्चे होते हैं वो सभी बैकग्राउंड से, किसी भी बैकग्राउंड से बच्चे आ रहे हो इधर, और वो बैकवर्ड हो या ना हो, कैसे ही हो, उन सभी को आने की छूट मिलती है। सभी एक छत के नीचे पढ़े और सभी को समान तरीके की, मतलब सभी को अच्छी सुविधाएं मुहैया कराई जाएं जिससे सभी का ओवरऑल कंप्लीट डेवलपमेंट हो सके, ये इंक्लूसिव एजुकेशन कहता है। तो राइट आंसर होगा फर्स्ट ऑप्शन।
That is welcoming all children without discrimination. इसमें सभी बच्चों को स्वागत किया जाता है बिना किसी भेदभाव के रेगुलर स्कूल में। This is the inclusive education. Twenty third option है दोस्तों, which of the following is not a type of reinforcement. सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूँ रीइंफोर्समेंट क्या है। रीइंफोर्समेंट दो तरीका का होता है। First is positive reinforcement, second is negative reinforcement. और रीइंफोर्समेंट थ्योरी का यूज किया था स्किनर ने, जो अपना उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था, स्किनर ने यूज किया था रीइंफोर्समेंट थ्योरी का उसमें। सो दोस्तों पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट क्या है, पहले इसके बारे में बात करते हैं। फॉर एग्जाम्पल पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट उसे कहते हैं जब किसी बिहेवियर को स्ट्रेंथन किया जाता है कि आप उसे बार-बार करें एक पॉजिटिव चीज़ के द्वारा। फॉर एग्जाम्पल जैसे आप, जैसे कि आपके दस, आपके मतलब अच्छे मार्क्स आए हैं आपके स्कूल टेस्ट में, और मैं आपको एक सेब दूं या फिर ए, कुछ दस रुपए दूं, तो आप फिर मेहनत करेंगे, अच्छे मार्क्स आए मेरे, तो फिर मैं आपको दस रुपए दूं तो आप फिर मेहनत करेंगे। तो ये एक मैं आपको रीइंफोर्स कर रहा हूं उस काम को करने के लिए। This is the positive reinforcement. जैसे कोई बच्चा है, यदि वो मतलब कि ए बी सी डी लिख लेता है, थोड़ा सा लिखता है, ए बनाता है, तो आप उसे शाबाशी देते हैं, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया। फिर आप वो बी बनाता है, फिर आप उसे शाबाशी देते हैं, तो उसका मनोबल और बढ़ जाता है और वो बिहेवियर और स्ट्रेंथन हो जाता है। तो positive reinforcement is strengthening the behaviour by a positive stimulus. अब बात करते हैं नेगेटिव रीइंफोर्समेंट की। नेगेटिव रीइंफोर्समेंट में भी उसी बिहेवियर को, किसी बिहेवियर को स्ट्रेंथन किया जाता है, but by a negative stimulus. For example जैसे कि कोई बच्चा है, वो अपने कमरे को साफ करता है, परंतु वो क्यों करता है? वो इसलिए करता है कि उसे अपनी माँ की मार ना पड़े। तो यहाँ पर नेगेटिव स्टिमुलस क्या है कि मार खानी ना पड़े, इसलिए वो एक बिहेवियर को कर रहा है। वो एक बिहेवियर को इसलिए कर रहा है जिससे उसे अपनी माँ के हाथों मार ना खानी पड़े। सो पॉजिटिव और नेगेटिव में यही अंतर है। Negative reinforcement is a way to strengthen the behaviour by a negative stimulus. ठीक है दोस्तों, पनिशमेंट अलग चीज है, वो इन्फोर्समेंट के रीइंफोर्समेंट के अंदर नहीं आती है। पनिशमेंट के अंतर्गत हम बिहेवियर को स्ट्रेंथन नहीं करते, बल्कि डिक्रीज करते हैं कि वो बिहेवियर को करे ही ना आगे चल के। सो ये डिफरेंस है रीइंफोर्समेंट और पनिशमेंट में। रीइंफोर्समेंट अलग है, पनिशमेंट अलग है दोस्तों। ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन है दोस्तों, a personal, a person is legally blind if his or her field of vision is 20 degree while his visual acuity is below than. So दोस्तों ये आपको मतलब एक तरह से साइंस का क्वेश्चन है। ट्वेंटी फोर्थ इसका आंसर होगा दोस्तों third, that is six by thirty in better eye with best possible correction.
ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन है, in order to develop motivation among students a teacher should, कि बच्चों में जो मोटिवेशन डेवलप हो उसके लिए टीचर को क्या करना चाहिए। फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल नहीं होगा, सेकंड बिल्कुल नहीं होगा, फोर्थ भी बिल्कुल नहीं होगा दोस्तों, बिल्कुल अब एक ऑप्शन बचता है थर्ड ऑप्शन, कि टीचर को नई टेक्निक और नॉवल मेथड्स यूज करने चाहिए जिससे बच्चों के अंदर मोटिवेशन डेवलप हो। Twenty sixth, which of the following statement is not correct about continuous and comprehensive evaluation? Continuous and comprehensive evaluation, इसके बारे में बात करूंगा दोस्तों, वीडियो बनाऊंगा, प्लीज सब्सक्राइब कर लें, लाल बटन को जरूर दबाएं क्योंकि एक बहुत ही विस्तृत टॉपिक है। कॉन्टिन्यूअस एंड कॉम्प्रिहेंसिव एवेल्यूएशन है, इसके अंदर दो पार्ट हैं, एक तो समेटिव और एक है फॉर्मेटिव असेसमेंट। एक है समेटिव असेसमेंट, एक है फॉर्मेटिव असेसमेंट, और उसके बाद असेसमेंट के टाइप्स हैं कुछ, assessment of learning, assessment for learning, assessment in learning. So इन, इनको सबको बताऊंगा दोस्तों, क्योंकि इनसे ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सिर्फ उतना बताऊंगा जितना जरूरी है। आप बस मतलब कि नियरली 20 या 22 वीडियो बनाऊंगा जो कि इंपॉर्टेंट होंगे और उनको कर लेते हैं तो 25 प्लस मार्क्स आएंगे आपके 100% साइकोलॉजी में, कोई नहीं रोक सकता। उसी लिए मैं कहता हूं दोस्तों, smart work is important rather than hard work. So मैं बात करता हूं ट्वेंटी सिक्स की, तो कौन सी स्टेटमेंट गलत है सीसीई के बारे में, that is continuous and comprehensive evaluation. पहले बात करते हैं it is a school based evaluation, बिल्कुल सही है। Second is it reduce stress among learners, इससे लर्नर्स के बीच में स्ट्रेस खत्म होता है, ये भी सही है statement. Third is it uses grade in place of mark, बिल्कुल सही है, इसमें ग्रेड्स दिए जाते हैं। Fourth is it accumulates burden on teachers, कि ये टीचर्स पर बर्डन डालती है दोस्तों, ये गलत ऑप्शन है। सो ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन होगा फोर्थ, गलत बताना है हमें इसमें दोस्तों। Twenty seventh, an effective teacher is one who can, एक इफेक्टिव टीचर कौन होगा दोस्तों, जो क्लास को कंट्रोल करे, बिल्कुल नहीं। जो कम समय में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दे, वो भी बिल्कुल नहीं। Third is motivate students to learn, जो बच्चों को सीखने के लिए मोटिवेट करे, ये हो सकता है। Fourth is correct the assignment carefully, ये भी जरूरी नहीं है। सो दोस्तों इसका थर्ड ऑप्शन होगा जो मोटिवेट करे बच्चों को सीखने के लिए। सो ट्वेंटी सेवन्थ का थर्ड, नाइस क्वेश्चन है ये। ट्वेंटी एट्थ का, operation black board was the outcome of, operation black board किस पॉलिसी का आउटकम था या फिर किस कमीशन का आउटकम था दोस्तों? इसका होगा सेकंड ऑप्शन, नहीं इसका दोस्तों होगा third option, national policy on education NPE 1986, उसमें था ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड। ये चार आप यहाँ पर ऑप्शन देख रहे हैं, चारों बहुत इंपॉर्टेंट है और उसके साथ दो, दो कमीशन और हैं जिनको मैं बताऊंगा अपनी आने वाली वीडियो में। इन चारों कमीशन को एक्सप्लेन करूंगा और इसके साथ दो कमीशन और हैं जिनको एक्सप्लेन करूंगा क्योंकि जो इंपॉर्टेंट है अब दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो एक क्वेश्चन आप देख रहे हैं ना, operation black board was the outcome of, अभी DSSSB का एग्जाम हुआ है, उसी में एक क्वेश्चन पूछा गया है कि ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड के अंदर क्या कहा गया है। उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था जिसका आंसर है कि to provide basic necessities to the schools. Schools में बेसिक नेसेसिटीज जो होती हैं वो प्रोवाइड करना, ये ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड का वो था मकसद, उद्देश्य था। तो ये क्वेश्चंस मींस रिपीट होते रहते हैं, वही बेसिक कॉन्सेप्ट्स पूछे जाते हैं, या DSSSB हो या HTET हो या CTET हो, और HTET तो और आसान पूछा जाता है। यदि आप मेरे साथ चलेंगे तो I am sure I am sure I am sure कि आपके 25 प्लस साइकोलॉजी में आ ही जाएंगे किसी भी हाल में, सिर्फ उतना ही बताएंगे। दोस्तों twenty ninth, which of the following is not a domain of learning. Learning का कौन सा डोमेन नहीं है? दोस्तों कॉग्निटिव लर्निंग का डोमेन है जो हमारे माइंड से संबंधित होता है, जो कॉग्निटिव का मतलब होता है जो हमारे मेंटल एस्पेक्ट से संबंधित है। तो दोस्तों कॉग्निटिव भी है बिल्कुल। अफेक्टिव माने फीलिंग्स, अफेक्टिव होता है जो हमारी फीलिंग्स से संबंधित है, हमारे इमोशंस से संबंधित है। कॉग्निटिव मीन्स डूइंग, कॉग्निटिव का मतलब होता है जो हमारे काम करने से, हम किसी को, हमारा टैलेंट है या जो हम काम कर रहे हैं उससे संबंधित है। और fourth is spiritual. So spiritual is not mean, spiritual कहीं नहीं आता है दोस्तों, तो spiritual is not a domain of learning. Last में दोस्तों लास्ट क्वेश्चन है, लास्ट में पहुंचते हैं। ये क्वेश्चन है classrooms after implementation of RTE act 2009 R. RT यहाँ पर राइट टू एजुकेशन के बारे में बात हो रही है। राइट टू एजुकेशन 1 अप्रैल 2010 को लागू हुआ था। इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो आपको बताऊंगा अगली वीडियो, अगली, अगली नहीं, कुछ तीन चार वीडियो बनाने के बाद इसकी बारी आएगी। So classroom after implementation of RTE R, जब RTE के इम्प्लीमेंटेशन के बाद क्लासरूम्स हैं unaffected as RTE doesn't affect the average age of a child, काफ़ी सही है। Gender wise more homogeneous, gender पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, गलत है। एज वाइज मोर होमोजीनियस, कोई फर्क नहीं, इसका तो फर्स्ट ऑप्शन ही होगा, क्योंकि जब, जब से RTE लागू हुआ है उससे, उससे जो, अ, क्लासरूम्स हैं उसका क्या अफेक्ट है, क्योंकि ये एवरेज एज को तो ये इफेक्ट ही नहीं करता। इसका मेन मकसद है कि सभी को राइट मिले एजुकेशन का। सो इसका तो क्लियरली फर्स्ट ऑप्शन होगा ए। सो दोस्तों मैं आपको फिर से कहना चाहता हूँ, ये मैंने आपको 30 क्वेश्चंस कराए हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। आप इनको कर लेते हैं तो एक बेसिक आइडिया तो आपको स्टेट के बारे में आता ही आता है, एक कॉन्फिडेंस आपके अंदर आएगा कि आसानी से कर सकते हैं, कोई ज़्यादा हार्ड नहीं है। और मैं आपको बता चुका हूं कि सबसे पहले आप प्लीज़ वीडियो को लाइक करें आपको अच्छी लगी तो, और सब्सक्राइब करें ज़रूर। आप सब्सक्राइब करेंगे तो आगे आने वाली वीडियो है वो आप तक पहुंच जाएंगी। नीचे लाल बटन है उस पर क्लिक करें, आप सब्सक्राइब कर, कर पाएंगे वहाँ पर। और उसके साथ ही आप बेल का नोटिफिकेशन का आइकन है उस पर क्लिक कर दें, इससे आपको नोटिफिकेशन मिल जाए नई वीडियो का। और जो साइकोलॉजी मैं आपको बता रहा हूँ, ये JBT, TGT और लेक्चरर तीनों पेपर के लिए कॉमन है, क्योंकि साइकोलॉजी तो तीनों में वही सेम आनी है, बस लेवल हल्का सा बढ़ जाता है, वो भी लेक्चरर में थोड़ा सा।
और दोस्तों इसके साथ मैं फिर से आपको बताना चाहता हूँ कि यदि आप मेरे साथ साथ चलेंगे पेपर तक तो मैं बिल्कुल कट, मैं बिल्कुल हंड्रेड परसेंट श्योरली कह सकता हूं कि आप ट्वेंटी फाइव प्लस स्कोर करेंगे, क्योंकि मैं कर चुका हूं। ये स्ट्रेटजी वर्क बहुत ही बहुत ही सॉलिडली वर्क करती है। और यदि आप चाहते हैं कि मैं जो आपको इस टेस्ट के HTET के बारे में इंग्लिश और मैथ्स की वीडियो बनाऊं तो प्लीज़ आप कमेंट करके बताएं मुझे कमेंट बॉक्स में। यदि आप चाहते हैं कि मैं इंग्लिश और मैथ्स की वीडियो भी बनाऊं इसकी, तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। और इसके साथ ही अगर आप चाहते हैं कि मैं इंग्लिश के साथ साथ हिंदी में भी इनको डील करूं, हिंदी में भी आप, आपको बताऊं कि इंग्लिश के साथ साथ हिंदी भी इनकी, इनकी बताऊं, तो प्लीज़ कमेंट करके बताएं। और आपको जैसा भी लगा, thanks a lot guys, thanks a lot, bye bye.